नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एम अट्ठाईस अस्सी एफ डब्ल्यू जो सैमसंग का प्रिंटर आता है वो एक एक्सप्रेस प्रिंटर है और उसमें दरअसल हम अपने mobile phone से भी उसे कनेक्ट कर सकते हैं और हमें पीसी की आवश्यकता नहीं रहेगी और आप आसानी से अपना प्रिंट दे सकते हैं। तो सारी प्रक्रिया मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप कि आपको इसमें कौन सी सेटिंग करनी पड़ेगी जिससे कि आप आसानी से अपने mobile phone में प्रिंट दे सकते हो। सबसे पहले आपको ऑनलाइन ऑन कर देना है। ऑन करते ही आपके सामने इस प्रकार का यूजर इंटरफेस आता है और यहाँ पर आपको देख रहे देख रहे होंगे कि ये जो अलग अलग मेन्यू दे रखे हैं, यहाँ पे आप देख लीजिए। तो यहाँ पे जो ये बटन आपको ऊपर वाला दिख रहा है तो इस पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे ये मेन्यू पे हो गया क्लिक और यहाँ पर आपको वापस सेकंड पे जाना है और यहाँ पर आपको आगे स्क्रॉल करते रहना है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे एक बार दबाया तो कॉपी सेटअप आ गया और दूसरी बार दबाया तो आपको प्रिंट सेटअप आ गया। इससे आगे बढ़ना है और सिस्टम सेटअप यहाँ पे भी नहीं देखना है, आगे देखते जाइए। ये आ गया पांच नंबर पर नेटवर्क और यहाँ पर आप ये जो बीच में ये ओके दे रखा, ओके पे क्लिक कीजिए। ओके पे क्लिक करने के बाद में एक बार स्क्रॉल कर दिए, मतलब आगे जाइए यहाँ पे और आगे जाने के बाद में आपको ये जैसे एथरनेट फिर ये नहीं करना है और यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा वायरलेस, वायरलेस पर आपको ओके पर क्लिक कर देना है। ओके पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर दिखाई दे रहा है वाईफाई ऑन ऑफ, यहाँ पर एक बार आपको ओके करना है और यहाँ पर आपको क्या करना है, सिंपली ऑन कर देना है। तो ऑन पर आप क्लिक कर दीजिए तो ये हो गया आपका वाईफाई ऑन है। अब अब आपको क्या करना है, अपने mobile phone पर जाना है और मोबाइल में जाने के बाद में आपको सारी इसको यहाँ पे सर्च करना है कि कौन सा कोई भी अगर मोबाइल के माध्यम से आपको वाईफाई ऑन करना है और वाईफाई में आपको नेटवर्क सर्च करके वहां पे आपको कनेक्ट करना है। कनेक्ट करने के बाद में आपको कैसे निकालना प्रिंट वो भी मैं आपको सिखाता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। सिंपली आपको क्या करना है, अपने मोबाइल में वाईफाई यहाँ पर जो आपको दिखाई दे रहा है तो वाईफाई पे आपको एक बार ओपन कर लेना है, ठीक है। तो ये आपका वाईफाई ऑन हो गया और एक बार इसे आप प्रेस करके रखिए, ठीक है। तो इसको आप जैसे ही प्रेस करके रखते हैं तो यहाँ पे आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ गया और यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा कि ये जो नेट है, मतलब ये जो वाईफाई कनेक्शन है ये शुरू हो चुका है। अब ये हमसे मांग रहा है कि इंटरनेट कनेक्शन आपके पास नहीं है, तो हम इसको इंटरनेट को भी ऑन कर लेते हैं, ठीक है। तो ये फ्लाइट मोड था और इसको अपन ऑन कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हमने इंटरनेट ऑन कर दिया। अब दरअसल आपको क्या करना है, एक अपने मोबाइल में जाना है और मोबाइल में आपको जो फाइल रखी हुई है उसको आपको ओपन कर लेना है, ठीक है। तो ओपन करने के बाद में आपको सारी सेटिंग के साथ उसको एक प्रिंट देना है, जिसे अपन देखते हैं इसमें।
जैसे ये है फाइल आपके पास आप, और आपके पास जो pdf फाइल है उसको आप कैसे प्रिंट करोगे, तो सबसे पहले आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आपको देख रही है ये pdf खुली हुई। तो यहाँ पर आपको सिंपली ये यहाँ पे एक चीज़ राइट साइड में कोने पर थ्री डॉट दिखाई दे रहे होंगे, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर आपने जैसे ही क्लिक किया तो आपके सामने इस प्रकार के ऑप्शंस आ गए और यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा एक ऑप्शन जिसमें लिखा हुआ है प्रिंट, तो यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपने जैसे ही क्लिक किया तो आपके सामने इस प्रकार का यूजर इंटरफेस आ गया। यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये जो इंटरनेट जो प्रिंटर है इससे ये जुड़ा हुआ है, तो ये प्रिंटर है यहाँ पे जुड़ा हुआ और यहाँ पे आपको सारी सेटिंग्स आसानी से आप कर सकते हो और दूसरा दूसरा प्रिंटर अगर आपको जोड़ना है तो वो भी जोड़ सकते हो और इसके अलावा अगर आप इसको pdf के रूप में सेव करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हो। यहाँ पे आपको अदर सेटिंग भी आप कर सकते हो, जैसे कि ये है यहाँ पे आपको आपको इस पेज में कितनी कॉपी चाहिए और कलर इसमें वाइट वाइट एंड ब्लैक ही आएगा और दोनों साइड की लेनी है या नहीं लेनी है, तो ये जो प्रिंटर है ये दोनों साइड की अलग-अलग रूप में दे देता है, तो इसको अभी आप कर सकते हो। और यहाँ पर आपको पेपर का साइज है वो यहाँ पर आपको दिखाई देता है, तो ए फोर साइज भी कर सकते हो, लेटर साइज भी, लीगल साइज भी, जैसा भी आप उचित समझो वैसा उस हिसाब से कर सकते हो। तो ये यहाँ पर किया हुआ है, जैसे ये है, या फिर इसको अपन लीगल पेज कर देते हैं तो लीगल पेज इस प्रकार से आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको लेआउट पेज का कैसा होना चाहिए, अगर आप इसको लैंडस्केप में करना चाहो तो लैंडस्केप में कर सकते हो या फिर पोर्ट्रेट में करना चाहो पोर्ट्रेट में कर सकते हो। जैसे मैं इसको पोर्ट्रेट कर लेता हूँ। उसके बाद में ऑल पेज, ठीक है, अगर आपको सारे पेज चाहिए या फिर किसी पांच में से कोई एक पेज चाहिए तो मैं इसमें एक कर लेता हूँ। जैसे कि पहला पेज ही मुझे इसको चाहिए तो मैंने इसको कर लिया। तो यहाँ पर पहला पेज आपके सामने आ गया। इसको आप जैसे ही प्रिंट दोगे तो प्रिंट देने के बाद में मशीन से ये सारी चीज़ें, मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाऊंगा तो ये आवाज़ आकर ये इसके साथ सेट हो जाएगी। तो ये जैसे कि मैं यहाँ पर इसको प्रिंट दे देता हूँ, तो मैंने यहाँ पर जैसे ही प्रिंट किया तो प्रिंट होने के बाद में यहाँ पे आपको सिंपली मशीन की आवाज़ अभी सुनाई देगी ये। तो इस प्रकार से आप ये मशीन का पेज, फर्स्ट पेज जो मैंने निकाला है ये यहाँ से आ चुका है इसमें, ठीक है। तो आसानी से आप इस प्रकार से प्रिंट को, प्रिंटर को फ़ोन से कनेक्ट करके आसानी से प्रिंट निकाल सकते हैं। तो ये प्रिंटर का जो पेज हमने यहाँ पर लिया था तो वो प्रिंटर का पेज हमारे सामने आ चुका है और आसानी से आप भी इस प्रकार से काम कर सकते हो। धन्यवाद।